नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Noble IITian पे। ये नॉन टेक प्रिपरेशन सीरीज़ का इलेवेंथ लेक्चर होने वाला है। इसमें मैं डायरेक्टली वन लाइनर की फॉर्म में कुछ जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। इससे रिलेटेड पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी वो मैं वीडियो के मिड में या फिर एंड में आपको बताऊंगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। Insulin use in treatment of diabetes. Diabetes के ट्रीटमेंट में हम यूज़ करते हैं इंसुलिन थेरेपी को। First governor general of India हमारे थे विलियम बेंटिक। पेपर जो इन्वेंट किया गया था वो किया गया था चाइना के द्वारा। गौतम बुद्धा का चाइल्डहुड नेम है Siddhartha. Night blindness is caused by lack of vitamin A. Vitamin A की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होती है। पोंगल जो है हमारा फेस्टिवल ये है तमिलनाडु का, और वहीं ओनम जो है ये है केरला का। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछे जाते हैं। Full form of W W W W, चार बार डब्ल्यू का फुल फॉर्म है world wide web worm. First female ruler of India Razia Sultan थी। स्लोगन इनकलाब जिंदाबाद। अगर हम कहें सबसे ज़्यादा फेमस जो किया था वो किया था भगत सिंह ने, लेकिन कभी भी ऑप्शन में हसरत मोहानी का नाम होगा तो आपको हसरत मोहानी को टिक करना है, क्योंकि ओरिजिनली ये स्लोगन इन्होंने दिया था, फेमस किया था भगत सिंह ने। जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो हुआ था वो हुआ था thirteen of April 1919। After left the Congress Subhash Chandra Bose founded, कौन सी पार्टी को उन्होंने फाउंड किया था कांग्रेस को छोड़ने के बाद? ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक, जो कि 1939 में फाउंड की थी उन्होंने। गंगा को नेशनल रिवर का जो दर्जा मिला है वो मिला है 4 नवंबर 2008 को। जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं वो अपने आप में एक अच्छे क्वेश्चंस हैं, आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में टकरा जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ और सिर्फ NHPC JE से रिलेटेड है। जब नॉन टेक की आप प्रिपरेशन करते हैं तो एक एग्जाम फोकस नहीं किया जा सकता, नॉन टेक बहुत वास्ट पोर्शन है। तो आपको ये फोकस रखना होगा कि एक आप जैसे ही नॉन टेक पढ़ रहे हैं इस एग्जाम में नहीं आएगा तो किसी और एग्जाम में आएगा, पर हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको कुछ भी मिस नहीं करना है। मैंने वैसे ही आपको बहुत मैंने वैसे ही आपको बहुत एक सिस्टमेटिक वे से इस कंटेंट को प्रोवाइड करा रहा हूँ, जो कि आपको बहुत हेल्प करने वाला है। आपको सिर्फ और सिर्फ प्रिंट आउट निकालना है और बार बार इन्हें रिवाइज करना है। कोई ऑप्शन जैसे चीज़ें मैंने नहीं रखी हैं, डायरेक्ट आंसर आपको मेमोराइज करना है। Author of life of Pi Yann Martel, ठीक है। The giant panda belongs to the family of, ये बियर फैमिली से बिलोंग करते हैं। Non metal exist as a liquid at room temperature, bromine. अगर हम मेटल की बात करें तो आपका मरकरी हो जाता है। चंद्रशेखर आज़ाद पार्क, ये है आपका है प्रयागराज में। अब कुछ ग्लास हो जाते हैं कि कौन सा ग्लास कहाँ यूज़ होता है। क्रूक ग्लास आपका यूज़ होता है गॉगल्स में, सोडा ग्लास यूज़ होता है आपका टेस्ट ट्यूब में, पायरेक्स ग्लास यूज़ होता है किचन में। डज not contain silver, एक बहुत फेमस क्वेश्चन है कि नाम तो उसका जर्मन सिल्वर है पर उसमें सिल्वर नहीं होता है, तो इसलिए मैंने इसे डायरेक्टली ऐसे ही मेंशन कर दिया ताकि आपको याद रहे। सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? काठमांडू, नेपाल। सार्क कब बनी थी? 1985 में।
Discovery of India is written by Jawaharlal Nehru in Ahmednagar jail. Jawaharlal Nehru जब अहमदनगर जेल में थे तो उन्होंने डिस्कवरी ऑफ इंडिया बुक लिखी थी। Concept of welfare state includes in DPSP part four. DPSP क्या है? Directive principle of state policy, जो कि हमारे पार्ट फोर, फोर में है, आर्टिकल 36 से लेके 51। The Prayag Prashasti gives the information about military campaign of Samudragupta. Samudragupta के मिलिट्री कैंपेन की इंफॉर्मेशन कौन सी बुक देती है? Prayag Prashasti. Insulin is present in pancreas. Pancreas में आपका इंसुलिन प्रेजेंट होता है। लोना वर्ड जो है कबड्डी से रिलेटेड है। वन इंडियन गर्ल नाम की बुक जो लिखी है वो लिखी है चेतन भगत ने। कुछ फोक डांसेज हैं, तमाशा और नाटक, ये दोनों आपके फीलिंग दे रहे हैं कि किस चीज़ की फीलिंग दे रहे हैं, मूवीज से रिलेटेड। तमाशा आपकी एक मूवी थी, नाटक भी कहाँ पर होता है? मुंबई में। बेसिकली महाराष्ट्र के हैं ये दोनों फोक डांसेस। नौटंकी तो सबसे ज़्यादा यूपी वाले करते हैं, तो नौटंकी यूपी, आप ऐसा करके याद कर सकते हैं। नंबर ऑफ पुराण जो हैं वो टोटल 18 है। State with lowest population density आपका अरुणाचल प्रदेश होने वाला है। State with minimum population Sikkim. Fundamental rights हमारे कौन से पार्ट में आते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के? पार्ट 3 में। कुछ ऐसा यूनिट की बात करें जो बहुत बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली पूछी जाती हैं। पावर की ऐसा यूनिट है वॉट, एनर्जी और वर्क की जूल, इंटेंसिटी ऑफ साउंड की decibel. Muslim ruler enforced price control system first time, आपके अलाउद्दीन खिलजी कौन थे ये? रणवीर सिंह ने रोल किया था इनका, अलाउद्दीन खिलजी का। Tenure of chief election commissioner, अगर हम बात करें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के टेन्योर की तो 6 साल होता है या फिर 65, जो चीज़ पहले आ जाए। ये forty one question, forty first question MP, शायद इसका क्वेश्चन मैंने टाइप नहीं किया। ये क्वेश्चन होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ नेशनल पार्क कहाँ पर हैं? एमपी में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स हैं आपके। डिस्कवरी ऑफ रेडियो एक्टिविटी किसने करी थी? हेनरी बेकरेल ने। मरकरी के और का नाम क्या है? सिनेबर। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। Part of constitution deal with emergency provision, part हमारा कौन सा है? एटीन पार्ट है। कौन कौन से आर्टिकल हैं? जब हम नेशनल इमरजेंसी की बात, बात करते हैं तो आर्टिकल 352, स्टेट इमरजेंसी की बात करते हैं तो आर्टिकल 356 और फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात करते हैं तो आर्टिकल 360। तीनों आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। आज तक हमारे देश में कभी भी फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी है। Akbar was impressed by Sikh guru. कौन से सिख गुरु से अकबर इंप्रेस थे? गुरु रामदास। इसी के चलते उन्हें अमृतसर दिया था और वहां पर फिर गोल्डन टेम्पल गुरु रामदास जी ने बनवाया था। Concept of preamble is given by Jawaharlal Nehru. अगर हम बात करें प्रेम्बल में कितनी बार संशोधन हुआ है, मतलब अमेंडमेंट हुए हैं, तो आज तक सिर्फ एक बार प्रेम्बल में हमारा संशोधन यानी कि अमेंडमेंट हुआ है। Tulsidas has written Ramcharitmanas in Awadhi script.
ठीक है, झंडा ऊँचा रहे हमारा सॉन्ग किसने लिखा है? श्यामलाल गुप्ता प्रसाद ने। देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में है, ये लाइन किसकी वजह से फेमस हुई थी? राम प्रसाद बिस्मिल जी की वजह से। अब मैं थोड़े थोड़े क्वेश्चंस आरबीआई से रिलेटेड लेता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। आरबीआई की अगर बात करें तो एक्ट पास हुआ था हमारा 1934 में और स्टार्ट किया था ऑपरेशन फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 में। मैक्सिमम टाइम आपसे कब आर ये आपका आरबीआई स्टार्ट हुआ ये पूछा जाता है फर्स्ट अप्रैल 1935। बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है, आप जरूर इसे मेमोराइज कर लीजिएगा। फर्स्ट गवर्नर कौन थे आरबीआई के? ओ स्मिथ, ऑसबर्न स्मिथ नाम था उनका। फर्स्ट इंडियन गवर्नर की बात करें तो सी डी देशमुख, और प्रेजेंट में गवर्नर की बात करें आपके आरबीआई के तो शक्तिकांत दास। अब हम कुछ फाइव ईयर प्लान्स की बात करते हैं। कभी-कभी किस प्लान में कौन सी प्रायोरिटी रखी गई थी वो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत डिटेल में किसी भी चीज़ के नहीं जाना है, जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है स्ट्रेट फॉरवर्ड उस चीज़ को मेमोराइज करिए, अपना टाइम बचाइए, आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम फाइव ईयर प्लान्स की बात करें तो आपका एक प्लानिंग कमीशन बनाया गया 15 मार्च 1950 में और हर साल पाँच साल के लिए प्लान बनाने के डिसाइड किया गया। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान का प्रायोरिटी थी एग्रीकल्चर, वहीं दूसरे फाइनेंशियल प्लान की प्रायोरिटी थी इंडस्ट्रीज, थर्ड फाइनेंशियल प्लान जो था हमारा उसकी प्रायोरिटी थी आपकी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री बोथ, लेकिन मेजोरिटी जो पार्ट पे फोकस था वो था एग्रीकल्चर। ये सबसे ज़्यादा अनसक्सेसफुल प्लान रहा था। फोर्थ प्लान जो था आपका वो था ग्रोथ विद जस्टिस। आपको एज it is ये याद करने हैं, आपको इन्हें मेमोराइज करना है क्योंकि कभी भी एक नंबर का क्वेश्चन इनसे डायरेक्टली पूछा जाता है। आपको इस टाइप के क्वेश्चन को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। कभी-कभी एक नंबर का क्वेश्चन जब इस टाइप से आता है तो आपको ये मार्क्स देके जाता है और वहीं पर कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो वो मार्क्स लूज कर देते हैं। यहाँ पर फिर आपका एक अपर हैंडल रहने वाला है। इस टाइप के क्वेश्चंस को मैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ जगह से कलेक्ट करके आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। उसका रीज़न ये है क्योंकि जब आप अपने तरीके से पढ़ते हैं तो आप टॉपिक वाइज पढ़ते हैं। इस टाइप के रैंडम क्वेश्चंस को एक जगह मिल पाना बहुत डिफिकल्ट है। तो मैंने धीरे धीरे करके मैं ट्राई कर रहा हूँ, अब जैसे जैसे मुझे टाइम लग रहा है कि मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड करा पाऊँ विद पीडीएफ, ताकि आपका टाइम भी बचे और आपको थोड़ी नॉलेज गेन हो पाए। ये सारी नॉन टेक आपकी जितने भी टेक्निकल एग्जाम्स हैं और उसमें जो नॉन टेक पोर्शन आने वाला है उससे ओरिएंटेड है। हर एक एग्जाम में चाहे S S C J E हो, NHPC JE हो, चाहे D F C C I L हो, चाहे एक्स वाई जेड कोई भी इंडिया का टेक्निकल एग्जाम जिसमें नॉन टेक आता है आई ई एस कैडर को छोड़ के, ठीक है, यू पी एस सी वाले एग्जाम्स को छोड़ के, उन सब में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस प्ले करने वाली है। अगला, अगला है फोर्थ जो मैंने बताया था ग्रोथ विद जस्टिस। अगर हम फिफ्थ फाइव ईयर प्लान की बात करें तो वो था हमारा एरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी। सिक्स्थ की बात करें उसका फोकस था एनर्जी सेक्टर पे। सेवेंथ की बात करें तो उसका फोकस था प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट पे। एट्थ की बात करें, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन रिसोर्सेज पे प्रायोरिटी दी गई थी, economic growth, energy, transportation, communication.
नाइन्थ की बात करें तो वहीं growth with social justice and equality, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। टेंथ है हमारा, टेंथ जो हमारा फाइव ईयर प्लान था वो था फोकस उसका कि जितनी जो भी हमारी पर कैपिटा इनकम है उसे डबल किया जाए। इलेवेंथ में आपको एजुकेशन से रिलेटेड था, rapid and inclusive growth education में, और ट्वेल्थ था skill development rapid and inclusive growth. 2014 में जब आपकी भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई तो प्लानिंग कमीशन को एंड करने का डिसाइड किया गया, उसकी जगह नई बॉडी बनाई गई जिस जो कि थी आपकी नीति आयोग। क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि नीति आयोग कब से स्टार्ट हुआ। फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 से नीति आयोग स्टार्ट हुआ। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पहले कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग। लास्ट कौन थे? William Bentinck. First governor general of India कौन थे? William Bentinck. Last कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। फर्स्ट वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। लास्ट वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। अगर आप देख रहे होंगे, इसे आप कोड से याद रखते हैं, एच बी सी करके आप कोड याद कर लें। सत्यमेव जयते आपका मुंडका उपनिषद से लिया गया है। बर्मा को इंडिया से अलग किया गया था 1937 में। ये एक एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है मेरे, जब मैं प्रिपरेशन करता था तो मेरे, मैंने बीएसएफ का एक एग्जाम दिया था, टेक्निकल एग्जाम था वो, असिस्टेंट कमांडेंट का, तो उस टाइम ये क्वेश्चन मेरे एग्जाम में आया हुआ है, तो मैंने इसे स्पेशली डाला है क्योंकि कभी-कभी इस टाइप के क्वेश्चन भी आ जाते हैं जो कि बहुत ही रैंडम होते हैं। फाइनेंस कमीशन की बात करें तो आर्टिकल 280 में फाइनेंस कमीशन की बात करी गई है। First finance minister of independent India हमारे शनमुखम चेट्टी थे। प्रेजेंट फाइनेंस मिनिस्टर आपकी निर्मला सीतारमन है। अब सेंसस से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट सेंसस जो था हमारा वो था 1870, ये सिस्टमेटिक नहीं था। रेगुलाइज जो हुआ हमारा 1881 में है, तो मैक्सिमम टाइम इसे कंसिडर किया जाता है। आप ऑप्शन के हिसाब से देख लें वहाँ पे। सेंसस 2011 के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन से नंबर का सेंसस था? फिफ्टींथ। स्लोगन क्या था? Are census are future. कौन सा स्टेट था जिसने नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ दी थी? वो था नागालैंड। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश। तो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ, क्योंकि कंटेंट बहुत ज़्यादा देने से आप लोगों के लिए भी प्रॉब्लम हो जाती है उसे मेमोराइज करने में, क्योंकि जैसे जैसे कंटेंट बढ़ता रहेगा आपका रिवीजन की कैपेसिटी आपको बढ़ानी पड़ेगी, नहीं तो वो किसी काम की नहीं रहेगी। और बात रही इससे रिलेटेड पीडीएफ की, वो मैं आपको Telegram channel पे प्रोवाइड करा दूंगा, और हो सका तो मैं गूगल ड्राइव का लिंक शेयर कर दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में। तो thank you इस वीडियो के लिए।